नमस्कार मित्रों, आज के इस आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे class टेंथ साइंस कक्षा दस विज्ञान का पहला प्रोजेक्ट वर्क यानी पहला प्रोजेक्ट कार्य, प्रोजेक्ट फर्स्ट। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं class टेंथ साइंस का प्रोजेक्ट फर्स्ट है। और आज की इस वीडियो में मित्रों हम आपको बताएंगे, देखिए इतने ढेर सारे आपके एक्सपेरिमेंट है, प्रयोग project work first, project work second के बारे में आपको पूरा बताएंगे यहाँ पर, और इनके मौखिक कुछ क्वेश्चन के बारे में भी आपको बताने वाले हैं। खास बात यह है, यदि आप चैनल पर नए हैं चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर प्रोजेक्ट वर्क के बारे में बात करें तो हम लोग किसके बारे में सीखना है, उद्देश्य एम फर्स्ट, रासायनिक उद्यान का निर्माण। रासायनिक उद्यान का निर्माण का मतलब यह होता है मित्रों, जो केमिकल प्रोडक्ट होते हैं, केमिकल चीज़ें होते हैं, इनका निर्माण कैसे किया जाता है। अगर इनके मित्रों सिद्धांत के बारे में बात करें, अगर इनके प्रिंसिपल के बारे में बात करें तो आप देख सकते हैं इनका जो सिद्धांत है, इनका जो प्रिंसिपल है, यहाँ पर देखिए लिखा क्या गया है, अधिकांशतः अधिकांशतया संक्रमण धातु सिलिकेट जल में अघुलनशील रंगहीन होते हैं। एक धात्विक लवण जैसे कोबाल्ट क्लोराइड को सोडियम सिलिकेट विलयन में घोलने पर, यहाँ पर देखिए घोलने पर क्या होता है, सिलिकेट की अर्धपारगम्य झिल्ली में परिवर्तित हो जाएगा, क्योंकि कोबाल्ट विलयन की आयनिक साम-, आयनिक सामर्थ्य सोडियम सिलिकेट की तुलना में अधिक होती है। यह टैंक एक्वेरियम में एकत्रित हो जाएगा। परासरण प्रभाव के कारण झिल्ली पर परासरण बढ़ जाएगा, झिल्ली के कटने से इसमें एक छिद्र बन जाएगा, राइट। इसके बाद देखिए मित्रों क्या कह रहा है, इसके बाद कह रहा है इसके पश्चात कोबाल्ट धनायन सिलिकेट ऋणायन से क्रिया करके नए ठोस को निर्मित करेंगे, वह एक्वेरियम में वृद्धि प्रदर्शित होगी। यह वृद्धि रंगीन धातु के अनुसार और पौधों के समान दिखाई देगी। यह वृद्धि ऊपर की ओर होगी क्योंकि एक्वेरियम, एक्वेरियम के तल के अपेक्षा ऊपर दबाव कम होगा, क्योंकि ऊपर की ओर वृद्धि के लिए उत्तरदायी है, राइट। तो मित्रों हम लोग सीख क्या पा रहे हैं, हम लोग प्रोजेक्ट वर्क जो आपका क्लास टेंथ साइंस है इसके बारे में हम लोग सीख पा रहे हैं। इसके बाद मित्रों आपका आ जाता है आवश्यक सामग्री, राइट, मटेरियल रिक्वायर्ड। आखिर में आपको ये जो प्रोजेक्ट फर्स्ट करना है इसमें क्या-क्या आवश्यक सामग्री आपकी होंगी, जैसे बीकर, एक्वेरियम आपको लेना है, वॉच ग्लास, ग्लास छड़, चिमटी, ये सभी चीज़ें आपको लेना है। इसके बाद आ जाता है आवश्यक अभिकर्मक, रिक्वायर्ड रिक्वायर्ड रिजोनेंट। अब देखिए इसमें क्या-क्या आता है, सोडियम सिलिकेट विलयन, वाटर ग्लास, कुछ धातु क्रिस्टल जैसे कोबाल्ट, नाइट्रेट, निकिल, Nitrate iron, nitrate manganese, sulphate manganese nitrate, ये सब चीज़ें होती हैं। अगर मित्रों इनके एक्सपेरिमेंट की बात करें, इनके जो विधि है, प्रोसेस है, तो ज़रा हम लोग विधियों के बारे में देख लेते हैं। आखिर में प्रोजेक्ट पहला का जो प्रोसेस है वो विधि क्या है। तो यहाँ पर देखिए क्या इनकी मित्रों विधियाँ होती हैं। सर्वप्रथम सोडियम सिलिकेट को एक्वेरियम में लेते हैं, इसमें इसमें हम लोग क्या करते हैं, गर्म करते हैं। गर्म करने के पश्चात अनायनित जल में मिलाकर विलयन तैयार कर लेते हैं। इसे तब तक कांच की छड़ से हिलाते हैं जब तक कि सोडियम सिलिकेट की भांति न मिल जाए, कोई परत न दिखाई दे दे। इसके बाद देखिए, इसके पश्चात इसे तब तक रख लिए देते हैं जब तक कि विलयन स्थिर न हो जाए, राइट। फिर देखिए क्या आ जाता है, एक चिमटी की सहायता से सभी धातु क्रिस्टल के मिश्रण को डालते हैं। उसके बाद पांचवा छठवां आप देख सकते हैं, ये सब चीज़ें विधियाँ होती हैं आपका जो मित्रों प्रोजेक्ट है वो तैयार करने का। इसके बाद प्रेक्षण आ जाता है। प्रेक्षण में देखिए, ऑब्जर्वेशन में आप देखिए क्या कहता है, हमें विभिन्न धातुओं के क्रिस्टल मिश्रण से विभिन्न रंग के क्रिस्टल पौधों के समान प्राप्त होते हैं। प्राप्त पौधों के समान रचनाएं अत्यधिक सुंदर होगी। इसके बाद आ जाता है परिणाम, रिजल्ट। हमें धातुओं के रंगीन पौधों के समान क्रिस्टल प्राप्त होते हैं जिनकी आकृति लगभग पौधों के समान होती है, इन्हें देखने में बहुत ही सुंदर दिखते हैं। इसके बाद मित्रों आपका आ जाता है क्रिस्टल रसायन। देखिए क्रिस्टल रसायन में क्या क्या चीज़ें हैं। धातुओं के प्रमुख रूप से डी ब्लॉक से के जब भी आप ये एक्सपेरिमेंट करेंगे डी ब्लॉक के तत्व ही चुनेंगे, क्योंकि रंगीन आयन रंगीन यौगिक बनाते हैं जो अनेक रंगों की होती है। ठीक, वह क्रिया प्रयोगशाला में होती है। यह क्रिया भूपर्पटी के अत्यधिक ताप पर संपन्न होती है। इस अभिक्रिया में अनेक रंगीन क्रिस्टल का निर्माण होता है, राइट। फिर देखिए सावधानियाँ, प्रिस्क्रिप्शन में क्या आपको रखना है, प्रयुक्त धातु लवणों के, मतलब ये सब चीज़ें मित्रों ये आपको सावधानियों में आपको ध्यान देना है। अच्छा, अगर आप कुछ मौखिक प्रश्न भी जानना चाहते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये सभी मौखिक प्रश्न है। सोडियम सिलिकेट की प्रकृति कैसी होती है, ठीक। तो अब मित्रों आप इसका जो मौखिक प्रश्न है इसका आप स्क्रीनशॉट जरूर लीजिएगा, क्योंकि देखिए मित्रों जब आप स्क्रीनशॉट लेंगे ना तो आप एक एक करके पूरा तैयार कर सकते हैं। क्रिस्टलों के निर्माण के पश्चात हमें क्या करना चाहिए, धातु क्रिस्टल को किस तरह मिश्रण में, तो ये सब आपके मौखिक अगर आपके तैयार हो जाते।